नमस्कार दूस्तों मेरा नाम संदीप है आप सभी का बहुत स्वागत है टेक इडिवाइड हिंदी में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे अपने फोन को आप कैसे फास्ट कर सकते हो जियां दूस्तों फोन में बहुत सारी असी मतलब फोन दीरे-दीरे-धीरे मतलब होने लगता है तो इस का दिन से अप यूजड यह सुछता है कि यार फोन में फोल्ट है फोन पुराना हो गया तो इसलिए अधर फोन हेंग करता है लेकिन नहीं यर आज ऐसी बात रही है अगर जो आप अपने फोन को में उने चलोगे कुछ setting जो मैं बताऊँगा उसे अगर आप follow करते हो तो अपने phone को आप double fast कर सकते हो double से भी ज्यादा 5 गुना fast कर सकते हो तो वीडियो काफी useful है हाट Android user के लिए जिसका की phone धीरे चलता है कुछ slow चलता है तो इस वीडियो को देखने के बाद उसका phone काफी fast होने वाला है वैसे वीडियो को सुदू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और अगर आपने subscribe नहीं किया हमारे चैनल को तो चैनल को subscribe कर लो और हाँ अगर आपने Instagram पर follow नहीं किया है तो Instagram का link वगरे description मिल जाएगा तो Instagram पर भी follow कर दो यार और आपका कोई स्वाल है तो वो आप हमसे पूछ सकते है अगर आपने हमारे दूसरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो दूसरे चैनल का link भी description मिल जाएगा तो उस चैनल को भी subscribe कर ले और hacking tips की वीडियो के लिए चलो यार वीडियो को शुरू करते है ओ भाई रुको रुको अगर जो आपने इस वीडियो को अभी तक like नहीं किया है तो वीडियो को like कर दें और अगर आपने subscribe नहीं किया है वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe कर दें गहन्ती ब्टन को दबा दें ताकि और भी इससे अच्छी वीडियो जानकारी वाले वीडियो आपको मिलती रहे यहाँ पर देखे इस वीडियो को शेर का जो बटन है आपको शेर करदेनी है वाटसअप में ग्रूप में कैसे ultimate fast कर सकते हैं तो देखो यार हर phone में कुछ ना कुछ setting होता है जिसे की user अगर जो follow करे तो phone को बहुत ही जादा fast कर सकता है तो मैं यहाँ पर आपको बताने ही जा रहा हूँ कि वो सारे setting के वारे में कहां से चालू करें, कैसे चालू करें तो देखें जैसे की मेरा नॉर्मली जो phone है यहाँ पर आपको मिल जाता है about phone कोई phone में नीचे रहता है कोई phone में उपर रहता है तो जिसे मेरे phone में center में था तो देखें about phone में जाने के बाद यहाँ पर देखें मेरे phone में version है आपके phone में बिल्ड वर्जन होगा, बिल्ड वर्जन पर आपको 5-6 बार क्लिक करना है, उसके बाद आपको मिल जाएगा additional mode, additional feature या फिर advanced setting और उसके अंदर में यहाँ पर मिल जाएगा developer option, developer option मिलने के बाद यहाँ पर हमें कुछ settings जो है, हमें चालू कर देनी है और यहाँ पर देखिए आपको मिल जाता है don't keep activity, background process limit तो इसे आपको must importantly यहाँ पर दो कर देनी है जिसे कि मैंने background process limit मैंने कर दिया, अब यहाँ पर जो background बहुत सार है, अगर हमने फोन में हजारों application भी रखेंगे तो वो सब process में नहीं रहेगा, बस दो application जो में चलाओंगा वही रहेगा, जिसे आप तुरंद तुरंद जो use करते हो, वही आपका अच्छे से चलेगा और यहाँ पर जो activity है, और जो दूसरा activity है, फालतू का, वो यहाँ पर background में नहीं चलेगा और सोचने वारी बात है, जो नहीं चलेगा background में, तो आपका phone simple सी बात है, fast होगा तो यहाँ पर यह दोनों setting आपको चालू कर देनी है अपने phone में, और इसके बाद आपको उपर scroll करना है और उपर scroll करने के बाद यहाँ पर आपको कहीं पर ढूनना है, windows animation scale, transaction animation scale, इसे turn off भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर 0.5 कर रहा हूँ अगर turn off कर देंगे, तो थोड़ा ओर fast हो जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा बहुत animation देखना चाहता हूँ इसलिए मैंने 0.5 कर दिया, अगर आप भी यहाँ पर 0.5 या turn off कर देते हैं, तो आपके phone का performance बहुती जादा fast हो जाएगा और fast चलेगा पहले के comparison में, यह कोई fake नहीं है, सब कुछ real video है, बीना application कि आप अपने phone को बहुती जादा fast कर सकते हो आई होप वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, इस वीडियो को like कर दें और channel को subscribe अगर आपने नहीं किया है अभी तक, तो channel को subscribe भी कर दीजेगा, देखिए subscribe का जो बटन है, आपको subscribe कर देनी है, और इस वीडियो को share कर दें, ताकि और भी लोग का help हो, आपके दोस्त, आ के साथ, ताइक्स और वाचिंग